हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे इस YouTube channel explain only for you में। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम आप लोगों को सिखलाएंगे कि dudh ka hisab kaise kiya jata hai, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, आपके सामने ये प्रश्न है, एक लीटर दूध का दाम तीस रुपया है तो सात सौ एम एल दूध का दाम क्या होगा, ठीक है। अगर आप किसी दुकानदार पर जाते हैं डेयरी फार्म पर और वहाँ से आप एक लीटर दूध लाते हैं, ठीक है, तो उसका दाम तीस रुपया बताता है। अगर आपको सात सौ एम एल दूध की ज़रूरत है तो उस डेयरी फार्म को आप कितना रुपए देंगे, ठीक है। चलिए हम इसको निकाल लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, एक लीटर दूध का दाम कितना है, तीस रुपया है। तो सात सौ एम एल का दूध का दाम क्या पूछ रहा है, तो सबसे पहले फ्रेंड्स सात सौ एम एल दूध का दाम निकालने के लिए हमको सौ एम एल दूध का दाम पता करना होगा, ठीक है। सौ एम एल दूध का दाम क्या करना होगा, पता करना होगा। इसको पता करने के लिए हमको क्या करना होगा, तीस करके बाटा में हम दस करके कटा देंगे, मतलब तीस को हम दस से क्या करेंगे, भाग देंगे, ठीक है। तो ये जीरो से जीरो ये कट जाएगा, तो सौ एम एल दूध का दाम कितना हो जाएगा, तो तीन रुपया हो जाएगा, ठीक है। कितना हो जाएगा, तो तीन रुपया हो जाएगा, हो जाएगा। तो आपसे कितना दूध का दाम पूछ रहा है, तो सात सौ एम एल दूध का दाम पूछ रहा है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे सात सौ एम एल, ठीक है। तो सात सौ एम एल दूध का दाम, तो सौ एम एल दूध का दाम कितना है, तीन रुपया है। तो हम क्या करेंगे, तीन लिखेंगे, ठीक है, और क्या कर देंगे, सात से हम यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। क्या करेंगे, सात से हम मल्टीप्लाई कर देंगे। इसलिए आपसे कि पूछ रहा है सात सौ एम एल दूध का दाम, ठीक है, तो तीन गुणे सात कर देना है, तो कितना हो जाएगा, तो सतरी का इक्कीस हो जाएगा, मतलब इक्कीस रुपये आपको सात सौ एम एल दूध का दाम देना होगा, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम अगले क्वेश्चन की बढ़ते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, आपके सामने ये अगला नंबर प्रश्न है। देखिए इसमें कह रहा है कि एक लीटर दूध का दाम नौ सौ रुपया है, ठीक है। तो एक लीटर तीन सौ एम एल दूध का दाम क्या होगा। अगर आप डेयरी फार्म पर जाते हैं और, और बोलते हैं कि भाई कितने रुपए लीटर दूध है, तो बोलता है नब्बे रुपया लीटर दूध है, ठीक है। तो आप उससे बोलते हैं कि हमको एक लीटर तीन सौ एम एल दूध चाहिए, तो उसके बदले में आप उस दुकानदार को कितना रुपए देंगे एक लीटर तीन सौ एम एल दूध का दाम, ठीक है। तो चलिए हम इसको निकाल लेते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, एक लीटर दूध का दाम कितना है, एक लीटर दूध का दाम कितना है, तो नब्बे रुपया है, ठीक है। कितना है, तो नब्बे रुपया है। अब एक लीटर दूध का दाम तो पता चल गया है नब्बे रुपया है। अब हमको पता करना है तीन सौ एम एल दूध का दाम क्या होगा, ठीक है। तो हमको तीन सौ एम एल दूध को निकालने के लिए हमको सबसे पहले सौ एम एल दूध का दाम क्या करना होगा तो निकालना होगा, ठीक है। तो 100 एम एल निकालने के लिए दूध का दाम तो हमको 90 लिखना है और बाटा में 10 से हमको क्या कर देना है तो भाग लगा देना है, ठीक है। तो ये जीरो से जीरो कट जाएगा तो क्या बचेगा तो 9 बचेगा। तो 100 एम एल दूध का दाम कितना हो जाएगा तो 9 रुपया हो जाएगा, ठीक है। कितना हो जाएगा तो 9 रुपया हो जाएगा। तो हमको कितना पूछ रहा है दूध का दाम तो एक लीटर तीन सौ एम एल दूध का दाम पूछ रहा है। तो एक लीटर तीन सौ एम एल दूध का दाम पूछ रहा है तो एक लीटर दूध का दाम तो हमको मालूम है नब्बे रुपया है, ठीक है। तो हमको तीन सौ एम एल दूध का दाम निकालना है तो हमको क्या करना है तीन सौ एम एल दूध का दाम निकालना है। तो हमको तो सौ एम एल दूध का दाम पता चल गया है नौ रुपया है, तो हम तीन में क्या करेंगे इस नौ रुपया से मल्टीप्लाई कर देंगे, मतलब गुणा कर देंगे। तो कितना हो जाएगा तो नतरी सत्ताईस रुपया हो जाएगा। इस तीन सौ एम एल दूध का दाम कितना हो जाएगा तो सत्ताईस रुपया हो जाएगा, ठीक है। तो हमको पूछ रहा है एक लीटर तीन सौ एम एल, तो एक लीटर तीन सौ एम एल तो एक लीटर दूध का दाम कितना है तो नब्बे रुपया है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे नब्बे करेंगे और तीन सौ एम एल दूध का दाम कितना है तो सत्ताईस रुपया है, तो हम सत्ताईस क्या कर देंगे जोड़ देंगे, नौ प्लस सत्ताईस क्या करेंगे जोड़ देना है, तो कितना हो जाएगा सात हो जाएगा और नौ दो कितना होता है तो ग्यारह हो जाएगा। तो एक लीटर तीन सौ एम एल दूध का दाम कितना हो जाएगा तो एक सौ सत्रह रुपया हो जाएगा। कितना हो जाएगा तो एक सौ सत्रह रुपया हो जाएगा। तो इस तरह आप आसानी तरीके से dudh ka hisab कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को प्लीज़ subscribe कर देना।